कृष्णाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदांत स्वामी नामने। नमस्ते सारस्वती देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्यस्थानि। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिव श्री गौर भक्तवृंद। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्ण हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। हरे रघुपति राघव राजा राम पतित पावन सीताराम। रघुपति राघव राजा राम पतित पावन सीताराम। रघुपति राघव राजा राम पतित पावन सीताराम। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। श्री हरिनाम संकीर्तन की जय।
ओम ज्ञानतिमिरन्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः। श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूप कदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकं। वन्देऽहं श्रीगुरौ श्रीयुतापदकमलं श्रीगुरून् वैष्णवांश्च श्रीरूपं सागरजातं सागररघुनाथान्वितं तं सजीवं सावद्वैतं सावधूतं परिजनासहितं कृष्णचैतन्यदेवं श्रीराधाकृष्णपादान् सहगणललिता श्रीविशाखान्वितांश्च। नमो विष्णुपदाय कृष्णपृष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदान्तस्वामिनिति नामिने। नमस्ते सारस्वते देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देशतारिणे। श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्तवृंद। हरे कृष्ण हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। सभी श्रोताओं का भागवत संदर्भ श्रृंखला में फिर से स्वागत करते हैं। Mystery of Lord Shiva, भगवान शिव एक रहस्य, ये श्रृंखला के अंदर आज गणेश जी के बारे में हम चर्चा करेंगे। बहुत सारे बहुत सारे जगह पूरे दुनिया में लोग सोचते हैं कि भारत जो है, भारत ऐसा जगह है जहाँ पे हाथी की पूजा करते हैं, जहाँ बंदर की पूजा करते हैं, जहाँ सांप की पूजा करते हैं, अनंत अनंत शेष जो है सांप हैं। तो भारत में क्या जानवरों की पूजा करने का कुछ ऐसा रिवाज है क्या? ऐसा लोग सवाल करते हैं भारतीयों को, जब भारतीय लोग बाहर जाते हैं। और अक्सर ये देखा जाता है कि भारतीयों को अपने धर्म का कोई जानकारी नहीं होता, और वो बेचारा उस जब कुछ बोल नहीं पाता है तो उसके रिबाउंड में, उसके रिएक्शन में उसको ये लगने लगता है कि हम जिस संस्कृति से आए हैं वो एक इन्फीरियर संस्कृति है। उसको तो ये सोचना चाहिए कि हमारे यहाँ के बंदर भी संस्कृत बोलते हैं, जो बाहर के पढ़े लिखे लोग नहीं बोल पाते, लेकिन सोचता है उल्टा, है ना। वो आपका भूषण है जो जो आपको पता नहीं है। एक बार आइंस्टीन के पास एक भारतीय आया एक असिस्टेंट के रूप में, तो आइंस्टीन ने बोला कि एक ऊपर एक किताब पड़ी, जरा निकालो। तो उसने एक ऊपर से एक किताब निकाली, बोला इसको खोलो। खोला, खोलते दिखा उसमें लिखा हुआ था भगवत गीता, गीतोपनिषद लिखा हुआ था। उसके बाद उसको खोल के उसने बोला कि इस श्लोक का जरा मतलब बतलाओ। अब ये जो भारतीय था, दक्षिण भारत का जो वैज्ञानिक जो गया था, इसको ये पता नहीं था कि भगवत गीता का श्लोक का मतलब क्या होता है। आइंस्टीन कहते हैं तुम भारतीय हो, तुमको भगवत गीता के श्लोक का मतलब नहीं मालूम है, तुमको अच्छा लग रहा है सुन के?
तो अगर आप भारतीय हैं, भारत में अगर पैदा हुए हैं, चाहे किसी भी धर्म में आप पैदा हो, आपको गीता आना ही चाहिए। हम्म। जैसे कोई अरब जाता है, चाहे जो भी धर्म का है, कुरान को थोड़ा बहुत तो जानता ही। अगर आप भारत में जन्म लिए हैं तो आपको गीता आना ही चाहिए। अगर आप गीता नहीं जानते हैं, भारत में रह के अगर आपको गीता नहीं पता है, इसका मतलब दुर्भाग्यशाली व्यक्तियों में आप शिरोमणि हैं। आपसे बड़ा दुर्भाग्य किसी का नहीं, क्योंकि इतना बड़ा ज्ञान था और उसको समझा नहीं, पढ़ा नहीं, और ऐसे ही ज़िंदगी जी के निकल गए। तो हम आते हैं भागवत में। गीता के ऊपर हमने पहले ही अठारह अध्याय ले चुके लिए हुए हैं। अठारह दिन में आप अगर Facebook Live पे जाइएगा पहले के सेशंस में <clears throat> तो आपको गीता के ऊपर अठारह सेशंस मिल जाएंगे, हर चैप्टर के ऊपर एक सेशन मिलेगा। आज हम शिव जी के रहस्य को उद्गार करने वाले हैं और आज गणपति के विशेष के ऊपर बोलने वाले हैं। तो गणपति का जो जन्म है वहाँ से हम चालू करेंगे। तो देखिए, गणेश जी जो हैं, गणेश जी का जन्म कहाँ दिया हुआ है, कौन से शास्त्र में है? कोई भी चीज़ को अगर आपको परखना है, पहले उसको शास्त्र से परखना पड़ेगा। शास्त्र उसके बारे में क्या बोल रहे हैं, क्योंकि जो हम जो देखते हैं, सुनते हैं आंखों से, कानों से, इसमें देखने सुनने में एक लिमिटेशन है। आंखों का क्या लिमिटेशन है? आंखों से जो चीज़ जैसी दिखती है वैसी रहती नहीं। जसं दिसतं तस तसं नसतं म्हणून जग फसतं। मराठी में कहमण है, जो जैसा दिखता है वैसा रहता नहीं है, लेकिन लोग फंस जाते हैं, है ना। <laughs> इसको आप जहाँ भी लगाइए लग जाएगा, जिस परिप्रेक्ष्य में लगाइएगा वहाँ लग जाएगा। जैसा चकाचक दिखता है, everything that glitters is not gold. हर चमकने वाली चीज़ सोना नहीं होती, है ना। हर दिखने वाली चीज़ वो नहीं होती जो जो आपको लग रहा है। माँ या, माँ मतलब नहीं है, या मतलब है, वो नहीं, जो माँ मतलब नहीं, या मतलब है, वो जो नहीं है, हाँ वही है माया। वो जो नहीं है वही है माया, याद रखिएगा। तो आंखों से जो दिख रहा है वो ज़रूरी नहीं कि वो सही हो, कानों से जो आपने सुना है ज़रूरी नहीं कि सही हो। ये सब जो प्रमाण है, देखने सुनने वाले जो प्रमाण है, सबके कानों का लिमिटेशन है। कान में हर चीज़ तो सुनाई नहीं पड़ता है। अगर बगल के कमरे से आवाज़ आ रही है, आपको लग रहा होगा कि आपको लग रहा होगा लोग चिल्ला रहे हैं, आप जाके देखेंगे कि वहाँ लोग नहीं है, एक बहुत नया हाई फाई साउंड सिस्टम लगाया हुआ है और आवाज़ ऐसा आ रहा है जैसे कि आदमी सही में चिल्ला रहा है, है ना।
इस तरह से आपके आंखों पे कानों पे भरोसा नहीं कर सकते। शास्त्र को अपौरुष से कहा गया है, शास्त्र के किसी भी बात को आप काट नहीं सकते। पूरे शास्त्र में, वेदों में जितनी भी बातें लिखी हैं, एक बात को भी आप काट नहीं सकते, एक बात को, थोड़ा पूरे शास्त्र से एक बात को आप काट नहीं सकते, इतना शास्त्रों का दम है। एक बात को, जैसे शास्त्र कहता है घर के बाहर गोबर लगाइए, तो लोगों ने गोबर लगाया, सदियों से लगाया, समय बदला, युग बदला, केबल टीवी से डिश टीवी, डिश टीवी से इंटरनेट टीवी और कौन कौन सा टीवी, लाइव टीवी आ गया। लोगों ने गोबर लगाना छोड़ दिया, गाय को निकाल दिया, कुत्ता ले आए। अब क्या हुआ, गोबर के ऊपर चलने से जो एनर्जी मिलती थी वो मिलना बंद हो गई। इसलिए आजकल घुटनों के प्रॉब्लम बहुत आ गए हैं लोगों में, बहुत ज़्यादा घुटनों के प्रॉब्लम्स होते रहो, हड्डियों के जॉइंट्स के problems, osteoarthritis, deep, deep bone meninge, deep bone जो ऑस्टियोमाइलाइटिस है, ये जितने भी हड्डियों से रिलेटेड प्रॉब्लम्स हैं आज बहुत बढ़ गए हैं, क्योंकि गोबर पे चलना लोगों ने बंद किया है। अभी कुछ दिन पहले इसको एक बड़े मंदिर से भक्त लोग आए थे, तो यहाँ आते ही, हमारे यहाँ आश्रम में आते ही सबका, सबके जो है जॉइंट्स के प्रॉब्लम्स थे। पाँच दिन रहे और पाँचों दिन में उनका सब ठीक हो गया। तो मेरे को पूछ रहे थे कैसे ठीक हो गया है, हमारे सालों से हमारे हड्डियों में प्रॉब्लम है, ठीक कैसे हुआ? मैं बोला तुम दिमाग लगाओ। बोला दिमाग तो नहीं लग रहा, इसलिए तो आपसे पूछ रहे हैं। देखो ऐसा है, ये जो गोबर है ना जिस पे आप चल रहे हो, इससे जो आपको एनर्जी मिल रही है, पाँच दिन में इसने आपके जॉइंट्स के प्रॉब्लम्स को ठीक किया है। और आप जो मार्बल में चल रहे हो, आपकी एनर्जी को खींच रहा है। शास्त्र कहता है बेटा घर में गोबर लगाओ। आप कहते हैं हुजूर मैं बहुत होशियार हूँ, मैं आपसे भी ज़्यादा होशियार हूँ, और मैं हड्डियों में पेन, इतना होशियार हूँ मैं। फिर क्या हुआ, जर्मनी में लोग छतों में गोबर लगा रहे हैं। गोबर एक ऐसा चीज़ है जो ओजोन लेयर से जो ओ थ्री जो निकल रहा है, अल्ट्रावायलेट लाइट जो लीक है ओ थ्री पे, ओजोन लेयर पे, उसको गोबर प्यूरिफाई कर लेता है। घर के अंदर आपको यूवी लाइट तक आने नहीं देता, इतना प्योर चीज़ है गोबर। गोबर को जलाने से जितने भी वायरसेस, तमाम वायरसेस से भाग जाते हैं। कुछ नहीं करना आपको, गोबर का जो उपला होता है उसको बस जलाइए, उसमें थोड़ा सा करोंज का तेल, थोड़ा सा हल्का सा घी डाल के, दो तीन बूंद डाल के जला दीजिएगा, जहाँ तक धुआं जाएगा सारा वायरस फ्री एरिया हो जाएगा, फ्यूमिगेट हो जाता है। कितना गुण है। तो शास्त्र में एक भी चीज़ गलत नहीं, जो चीज़ जिस चीज़ के यूज के लिए लिखा है एकदम परफेक्ट है। तो हम अब गणेश के जन्म के बारे में शास्त्र से देखेंगे कि कहाँ से शास्त्र है। दो शास्त्र है। पहला शास्त्र जो है गणेश जन्म के बारे में वो है ब्रह्म वैवर्त पुराण।
ब्रह्मवैवर्त पुराण, इसके गणपति खंड में है। आ रहा है? कट तो नहीं रहा? नहीं आ रहा, कट गया। ठीक है, ठीक है, आप यहाँ से यहाँ तक तो दिख रहा है ना, ब्रह्मवैवर्त पुराण गणपति खंड। ठीक है, हिलाओ ना, हिलाओ, हिलाओ, इस पे रखो। ब्रह्मवैवर्त पुराण के गणपति खंड में आया। दूसरा जो है, दूसरा जो जन्म की कथा है वो आ रहा है शिव पुराण में, और शिव पुराण के कुमार खंड में है, कुमार खंड। और कुमार खंड के अंदर है रुद्र संहिता, रुद्र संहिता यहाँ पे देखना पड़ेगा कहाँ तक। हाँ तो रहा है, हाँ, रहा है। इसके अंदर है शिव पुराण और ब्रह्मवैवर्त पुराण। अब हम आपको कथा सुनाते हैं। एक आपने फेमस कथा सुना होगा कि पार्वती ने अपने शरीर की हल्दी को उठा के गणेश, गणेश जी बनाया। वो जो कथा है यहाँ शिव पुराण से। हम आपको जो कथा सुनाने वाले हैं ब्रह्मवैवर्त पुराण से सुनाने वाले हैं। अलग-अलग कल्पों में ब्रह्मा जी के जिस जिस दिन में अलग-अलग दिन होते हैं, उस उस दिन में जो गणेश जी आते हैं अलग-अलग, उनकी कथा अलग-अलग हो जाती है। तो किसी पुराण में एक कल्प की कथा होती है, किसी पुराण में अलग कल्प की कथा होती है। तो हम अभी जो ले रहे हैं ब्रह्मवैवर्त पुराण की कथा को आपको बता रहे हैं, और इस कथा के हिसाब से नारद मुनि नारायण से पूछते हैं, तो प्रभु बताइए गणपति का जो जन्म है कैसे होता है, ओरिजिन कहाँ से है उनका। और नारायण नारद जी को सुनाना चालू करते हैं और कहते हैं कि सबसे पहले कार्तिकेय का जन्म हुआ, और ये एक अलग कथा है जो अभी हम नहीं लेंगे यहाँ पे। कार्तिकेय का जन्म हुआ देवासुर संग्राम में लड़ने, लड़ाई करने के लिए। इसके बाद पार्वती एक सवाल कर शिव जी से पूछती है कि मुझे और एक पुत्र चाहिए, एक और मेरे को बच्चा चाहिए। तो शिव जी कहते हैं कि तुम पुण्यक व्रत करो, पुण्यक व्रत करोगी तो इस व्रत में कृष्ण को पूजा करो, ध्यान करो, उनको भोग दिखाओ, लोगों को प्रसाद बांटो, उनका नाम जप करो और ये एक साल तक करो, तब तुम्हारे ये पुण्य व्रत सिद्ध हो जाएगा। तो पार्वती ये व्रत करने लगती है और व्रत करने जब लगती है, जब साल भर उसका समापन होने वाला होता है, तो समापन के दिन एक यज्ञ करना होता है उसको। और उस यज्ञ के समय साक्षात विष्णु वहाँ पहुँचे और जब वहाँ पे विष्णु पहुँचे तो सब देवी देवता अपने अपनी जगह से उठे, खड़े हुए। और जब विष्णु वहाँ पहुँचे तो वहाँ विष्णु को बड़ा आसन दिया गया, सब लोग वहाँ नीचे बैठे और विष्णु वहाँ बोलना चालू करते। विष्णु से सवाल किया गया कि, कि आप हमें एक जो है इस यज्ञ का पूर्णाहुति संपूर्ण अच्छे से हो, इसके लिए हमें कुछ बताएं। तो विष्णु कहना चालू करते हैं कि सुनो, ये जो कृष्ण के जो भक्त हैं, कृष्ण की जो भक्ति है वो सब चीज़ों का सार है। सारे देवता बैठे हैं वहाँ पे, शिव जी बैठे हैं, सब देवता देवी देवता बैठे हैं। कृष्ण की भक्ति सब चीज़ों का सार है, ये सिखाते हैं। कृष्ण भक्ति हर चीज़ का सार है। तो पहला चीज़ विष्णु सिखाते हैं। दूसरा चीज़ सिखाते हैं कि कृष्ण के जो भक्त होते हैं उनका प्रलय में नाश नहीं होता। प्रलय जब होता है तो कह रहे हैं, विष्णु कह रहे हैं शिव जी को कि शिव जी जब आप प्रलय करते हैं, प्रलय के समय, प्रलय के समय पूरा ब्रह्मांड का नाश हो सकता है, लेकिन कृष्ण के भक्त का नाश नहीं होता। शिव जी को सामने कह रहे हैं। और एक चीज कह रहे हैं कि शिव, तुम्हारी जो पत्नी पार्वती है ये है दुर्गा, ये हालांकि सती हो गई थी, कल हम कथा बता रहे थे सती की कि सती कैसे जल जाती है और जल के खत्म हो जाती है, खत्म नहीं होती है। वही दुर्गा जो सती के रूप में आई होती है वही फिर पार्वती के रूप में जन्म लेती है। और दक्ष जो है बेचारा बहुत रोता है, जब उसको बकरे का सर लग जाता है बहुत रोता है कि मेरी बेटी मर गई। अब जो, अब ये भी नहीं कहला सकता है कि दुर्गा मेरी बेटी थी, थी लेकिन तुमने उसको सही जगह नहीं दिया। अब दुर्गा जो है हिमालय की बेटी बन के जन्म ले ली। दक्ष बहुत रोया, बेटी से बहुत प्यार था उसको। अब इधर विष्णु कह रहे हैं कि ये जो तुम्हारी जो पत्नी है ना दुर्गा, मतलब वही पार्वती है, ये जो दुर्गा है, ये दुर्गा की माया मेरे भक्तों को नाश नहीं कर सकती, भक्तों को विमोहित नहीं कर सकती ये दुर्गा की शक्ति, क्योंकि मैं स्वयं भक्तों को बचा, बचाता हूं। तो कह रहे हैं कि शिव तुम्हारे प्रलय से मेरे भक्त का नाश नहीं होगा और इस दुर्गा के माया शक्ति से भक्त भ्रमित नहीं होगा।
और शिव जी एकदम एकदम ध्यान से, ऐसा नहीं है ऐसा क्या बोल रहे हैं, हम चैलेंज लेते हैं, हम करके दिखाएंगे, ऐसा नहीं। शिव बड़े प्रसन्न हैं। शिव जानते हैं कि ऐसा बोल के सबको पता तो चल रहा है, सब मुझे जो भगवान भगवान मान लिए हैं, कम से कम उनको क्लियर तो हो रहा है कि मेरा शक्ति कहाँ नहीं चलता है, कहाँ तक चलता है, कहाँ से नहीं चलता है। तो याद रखिए, शिव जी जो प्रलय करते हैं, जगन्नाथपुरी डूबता नहीं। आप जगन्नाथपुरी के धाम के महात्म्य को पढ़ लीजिएगा, कभी भी जगन्नाथपुरी, द्वारकापुरी, ये स्थान सब कभी भी प्रलय में डूबते नहीं। कितना भी प्रलय आ जाए, जगन्नाथपुरी कभी डूबेगा नहीं, वो वहाँ पानी नहीं आएगा। तो अगर आपको सेफ जगह जाना है, प्रलय हो, तो वहीं जगन्नाथपुरी चले जाइएगा। अब अगर जगन्नाथ जी का रथ यात्रा नहीं निकलेगा तब कौन सा प्रलय आएगा कह नहीं सकते। तीसरा विश्व युद्ध आएगा तो उसका गारंटी जो है। <laughs> खैर, जगन्नाथ जी के यहाँ जो किताबें हैं उसमें प्रेडिक्शंस हैं कि ये जो साल है, इस साल पूरे भयंकर युद्धों की आ-, आशंकाएं हैं। जगन्नाथ जी के पुस्तक में ऐसा लिखा है। और एक लाल किताब है, उसमें सरवरी संवत्सर के बारे में बताया गया है कि सरवरी संवत्सर में राजे युद्ध करेंगे और वर्षा अनियमित, जगह जगह पे अनियमित वर्षा पड़ेगी। और अन्य के अनुसार, बहुत अन्य अन्य एस्ट्रोलॉजर के अनुसार भी ये समय काफ़ी ख़राब है। तो इससे बचने के लिए आप लोग रोज़ सुबह उठ के नरसिंह प्रणाम करें, नरसिंह आरती करें और हरे कृष्ण महामंत्र का जाप करें, जिससे कम से कम आपके आसपास का स्थान जो है प्रभावित ना हो इस बड़े महामारी के दौर में। कृष्ण कहते हैं कि पार्वती तो जगत की माता है, जगत की माता है तो इसको पुत्र प्राप्ति करने के लिए फिर क्यों प्रार्थना करना पड़ रहा है? इसका मतलब ये है, पार्वती सबको पुत्र दे सकती है तो खुद का पुत्र क्यों नहीं उत्पन्न कर सकती? कर सकती है, लेकिन पार्वती को जो पुत्र चाहिए था वो कृष्ण ही चाहिए था, कृष्ण ही पुत्र चाहिए था। तो अब उसके पावर से आगे का पावर मांग रही है, तो कहाँ से होगा अपने आप, है ना? कोई भी आदमी आप अपने लेवल से आगे का लेवल सोचता है। हम और आप सोचते होंगे ना कि एक आज्ञाकारी पुत्र हो, एक आज्ञाकारी पुत्री हो तो कितना अच्छा रहेगा। लेकिन पार्वती ऐसा नहीं सोचती है। पार्वती सोचती है कृष्ण मेरा पुत्र हो तो कितना अच्छा होगा, है ना? ऐसे पार्वती को कृष्ण की बहन कहा गया है, बहन के रूप में। लेकिन उसको ऐसा लग रहा है कि इसके जैसा मेरा बेटा हो, तो कृष्ण के जैसा कोई है नहीं, कृष्ण ही कृष्ण है, कृष्ण के जैसा द्वितीय और कोई नहीं। तो विष्णु कहते हैं कि हालांकि पार्वती सबको पुत्र देती है, लेकिन अब इसको जो पुत्र चाहिए वो कृष्ण के जैसा चाहिए, जो कि कृष्ण ही है और कोई है नहीं। तो कहते हैं सुनो, हे पार्वती पति, पार्वती पति मतलब ओ नमः पार्वती पते हर हर महादेव। तो पार्वती के पति मतलब भोले बाबा, है ना, सबसे गरीब और सबसे अमीर, आध्यात्मिक दृष्टि से सबसे अमीर, भौतिक दृष्टि से सबसे गरीब, लेकिन उनको जाके गरीब मत बोलना, नहीं तो पार्वती उठा के फेंक देगी। <laughs> और फिर, फिर तुम्हारा तो कल्याण ही है, <laughs> भौतिक दृष्टि से भी गरीब हो जाओगे। <laughs> तो भोले बाबा जो है कहते हैं कि ये जो भोले बाबा हैं, सुनिए भोले बाबा, आपको जो पुत्र होगा उसका नाम गणपति रखिएगा। जो गण लोग हैं, गणों का अधिपति होगा। जितने शिव जी के जितने अनुचर हैं, भूत हैं, पिशाच हैं, इनके ग्रुप्स हैं, ग्रुप्स, गण मतलब ग्रुप्स होते हैं इनके, है ना। ये ग्रुप्स का जो लीडर होगा ये आपका गणपति होगा, ये जो आएगा बच्चा, इसका नाम होगा विघ्न घन, विघ्न हटाने वाला, विघ्न निधन, विघ्न को मार देने वाला। इसका नाम होगा लंबोदर, लंबा है उधर जिसका। इसका नाम होगा गजानन, इसका चेहरा जो होगा हाथी का होगा। इसका नाम होगा एक दंत, एक दंत का मतलब उसको, उसके एक दांत होंगे और एक दांत नहीं होगा। और इसकी अग्र पूजा होगी, कहीं भी देवताओं की पूजा होगी पहले इसकी पूजा होगी। ये कह के विष्णु अंतर्ध्यान हो गए, विष्णु अंतर्ध्यान हो गए और वहां बड़ा यज्ञ किया गया, बुलाया गया, सबसे बड़े पुरोहित को बुलाया गया। अब शिव जी जब यज्ञ करवाएंगे तो छोटा मोटा ब्राह्मण तो नहीं बुलाएंगे, तो उन्होंने किस ब्राह्मण को बुलाया? सनत कुमार, सनंदन, सनातन, है ना, सनक सनातन, सनंदन, सनत कुमार, ये चार लोगों को उन्होंने पुरोहित करके बुलाया। और सनत कुमार चीफ प्रिस्ट करके बैठे और सनत कुमार ने वो लगाया, क्राइटेरिया, कंडीशन लगाया कि मैं यज्ञ तब करूंगा जब दक्षिणा के रूप में शिव जी मुझे मिलेंगे। शिव को मेरे को झोली में डाल के देना पड़ेगा, हम इन्हीं को ले जाएंगे दक्षिणा में। पार्वती जब सुनी, अब देखिए एक साल से तपस्या की है, विष्णु भी आके दर्शन दे के चले गए हैं, विष्णु बोल भी दिए कि गणेश करके बेटा होगा, लेकिन जब पंडित जी आपका जब ब्लॉक लगा देंगे तो आप कुछ नहीं कर सकते, चाहे पार्वती क्यों ना हो। पार्वती अचेत होके गिर गई, बेहोश होके, बाप रे मेरा जो पूरा सपना है टूट गया, अब शिव जी को ही दे देंगे तो कैसे होगा। जब बेहोश होकर गिरी, जब उठी फिर होश आया, फिर भगवान को याद की, क्या करती थी। तो भगवान विष्णु तुरंत आकाश से उतरे वहां से, बोले पार्वती मान जाओ इसका कहना, ये ब्राह्मण का वचन है ना, काट नहीं सकती, इनको दे देना शिव जी। इसका उपाय हम बता देते हैं। उपाय है कि एक गाय को जाके उनको दे देना, बोले एक गाय रखिए और बदले में आप शिव जी को दे दीजिए, तो ब्राह्मण जो है वहां पे फंस जाएगा।
तो पार्वती समझ गई ट्रिक। पार्वती ने यज्ञ करवाया, शिव जी को दान भी दे दिया। अब गाय लेके आई, गाय दे दी तो ब्राह्मण तो गाय मना नहीं कर सकता है, ये भी नहीं बोल सकता है कि गाय का महिमा शिव जी से कम है, वहाँ ये भी नहीं बोल सकता है, है ना। फिर तो अलग अलग शास्त्र से सब लोग, सारे ब्राह्मण लोग निकाल निकाल के सुनाएंगे, ये नहीं गाय की महिमा ये है वो है, सब तैंतीस करोड़ देवता उसमें बैठे हुए हैं, कैसे क्या कम है। तो गाय दे के उन्होंने शिव जी को वापस लिया। इतना आसान नहीं है पार्वती के स्थान पे बैठना। और उसके बाद शिव पार्वती जो है साथ रहने लगे। तो एक दिन की बात है, एक रात में एक ब्राह्मण एक दरवाज़ा खटखटा रहा था। तो ये लोग खटखटा रहा था, तो लोग गए देखने के लिए। तो बहुत भूखा, एकदम कंगाल जैसा एक ब्राह्मण आया हुआ था। बोला हम बहुत दिन से भूखे हैं, जो यज्ञ का जो प्रसाद है वही हमको चाहिए खाने के लिए। तो तुरंत पार्वती गई, एकदम यज्ञ का प्रसाद लाने गई। आके देखती तो ब्राह्मण जो है गायब हो गए, वो है ही नहीं वहाँ पे। तो बोले कहाँ चला गया? तब एक आकाशवाणी हुआ कि अंदर जाके देखो एक बच्चा रो रहा है, उसका नाम गणेश रखना। और वो गायब हो गए, आकाशवाणी भी गायब हो गई। ये जो आकाशवाणी जो किया, ये जो ब्राह्मण जो आए थे वो स्वयं जनार्दन कृष्ण भगवान आए थे। और जब पार्वती अंदर जाके देखी तो एक बच्चा वहाँ उनको दिखाई पड़ा, जो कृष्ण का ही अंश था और कृष्ण का अंश के रूप में अवतार लेके वो आया हुआ था। और पार्वती ने उस बच्चे को लेके बहुत खुशी हुआ और उन्होंने बहुत दान करना चालू किया, जिसको जो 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 मांगा उनको वो उन्होंने वो चीज़ देना चालू कर दिया। अब ये जो गणेश थे ये तो जन्म लेते ही बड़े हो गए, ज़्यादा नहीं, एक सुबह हुआ, सुबह होते होते बड़े हो गए एकदम पूरा। गणेश थे भाई, कोई साधारण तो थे नहीं। और जब बड़े हो गए तो वो लोग अपने माँ पिता का उन्होंने प्रदक्षिणा किया, बहुत सारी लीला हुई, उनको चूहा के रूप में आसन मिला, वाहन मिला। उनको वेदव्यास जी का प-, वेदव्यास जी पूरे महाभारत और सब ग्रंथों को लिख रखना चाहते थे। तो वेदव्यास जी सोचे कि कैसे लिखेंगे। ब्रह्मा जी से उन्होंने सवाल किया तो ब्रह्मा जी ने कहा इसके लिए तुम गणेश जी को ले लो साथ में, और गणेश ही इसको लिख सकते हैं। तो ब्रह्मा जी, तो वेदव्यास जी ने गणेश जी को बुलाया। गणेश जी जब वहाँ आए तो गणेश कहते हैं, श्रुत्वैतत् प्रहर विघ्नेशो यदि मे लेखनी क्षणम लिखितो न नवतिष्ठेत तदा श्याम लेखको ह्यम अहम। मैं लिखूंगा लेकिन एक कंडीशन पे, अगर तुम एक क्षण भी मुझे रुकवा दोगे तो हम वहां से लिखना छोड़ देंगे, हम चल जाएंगे।
वेद व्यास जी भी कम होशियार नहीं थे। वेद व्यास जी कहते हैं, व्यासो अपि उवाच, व्यास जी कहते हैं, तम देवमा बुधवा मा लिख क्वचित आमोद युक्तवा गणेशोपि बभुव किल लेखको। तुम तब तक ही लिखना जब तक तुम समझ रहे हो, जब तक वो समझ में नहीं आएगा तो बिना समझे कुछ मत लिख देना, बिना समझे नहीं लिखना है। तो गणेश बोले वो ठीक है, समझ के लिखेंगे। तो जहाँ वो कठिन कठिन कुछ चीज़ बोल देते थे तो समझते थे, उसका भाव लगाते थे, और समझने में कभी कभी साल भी लग सकता है। कोई चीज़ को समझना हो, भक्ति के गहराई को समझना हो तो आसान नहीं है। इस तरह से उन्होंने पूरे महाभारत का रचना किया। तो गणेश जो हैं, गणेश के बारे में ब्रह्मा जी कहते हैं कि यत्पाद पल्लव युगम विनिधाय कुंभा द्वंद्वे प्रणाम समये स गणाधिराजा विघ्नान् विहन्तुमलमस्य जगत्त्रयस्य गोविन्दमादिपुरुषं तमहं भजामि। यत् पाद पल्लव युगम विनिधाय, गणेश जो पैदा हुए, छोटी सी बहुत इंपॉर्टेंट डिटेल रह गया। तो जब गणेश पैदा हुए तो सब लोग वहाँ मिलने आए और पार्वती ने सबको दान देना चालू किया। वहाँ पे शनि महाराज आए, सूर्यपुत्र शनि महाराज, और शनि महाराज सर नीचे करके आए थे। तो पार्वती पूछती है कि बेटा तुम सर नीचे काहे किए हो? तो बोले कि हमको श्राप मिला है कि जिसको देखेंगे उसका नाशे हो जाएगा, बर्बाद हो जाएगा, इसलिए हम नीचे करके दर्शन लेने आए। बोले कि ऐसे कैसे दर्शन लेगा, कम से कम टेढ़ा करके देख लो ऐसा थोड़ा सा। तो, तो शनि ऐसा टेढ़ा करके देखे, देखे कि गणेश का जो सर था उड़ गया, उड़ के सीधा वैकुंठ गोलोक ही पहुंच गया। भाई श्राप श्राप होता है, इतना पावरफुल था। और लगी पार्वती रोने, तुरंत वैकुंठ से विष्णु आए, बोले अब क्या हुआ? तो देखे कि तुम गणेश तो यहाँ पे मर गया है। तो एक असुर था जो कि हाथी बन के घूम रहा था और उसको भी मरना ही था, और उसने मरते समय बोला था कि मेरा जो है ऐसा हमको जब मरना ही है तो मरते मरते एक वरदान मांगा था कि मेरा पूजा हो हर जगह। तो भगवान बोले इस असुर का पूजा कौन करने वाला है? तो विष्णु आके उसका सर काटे और उसका सर उठा के गणेश के ऊपर लगा दी। अब जब सर लग गया हाथी का, जी गया बच्चा, ब्रह्मा जी उसमें प्राण फूंक दिए, तुरंत आ गया जिंदगी, आ गया वापस। पार्वती खुश हो गई और विष्णु तो बोली दी कि पहला पूजा इसका होगा। असुर का भी इच्छा पूरा हो गया, पार्वती का भी इच्छा पूरा हो गया, ये केवल विष्णु ही सबका इच्छा पूरा कर सकता। असुर मरना था वो मर ही गए हाथी बन के। इस तरह से गणेश जो है हाथी का सर लेके आ गए, है ना। और उनके कुंभ है, यहाँ पे उनका कुंभ है, ये देखिए घड़े के जैसा है, ये, ये घड़ा और एक घड़ा दो रहता है सर। हाथी का जो सर रहता है ना, हम लोग का सर सीधा है ना, हाथी का सर दो उठा हुआ रहता है यहाँ पे, एक और एक ऐसा दो उठा रहता है। तो दो जो कुंभ हैं उनके, वो दोनों कुंभ पे नरसिंह देव के चरणों को ऐसा ध्यान करते रहते हैं गणेश जी। और नरसिंह के चरणों को ध्यान करने से, नरहरि के चरणों को ध्यान करने से उनका नाम विघ्न विनाशक पड़ जाता है। इसलिए जब कभी आप वास्तु शांति करते हैं तो गणपति को स्थापित करते हैं घर में, लेकिन अगर बहुत वास्तु का प्रॉब्लम है तो वास्तु शांति वाला कहता है कि आप नरसिंह देव को स्थापित करिए, बस सुपर प्रॉब्लम हो गया था तो फिर वो हायर डिग्री में चला जाता है, कोर्ट हायर कोर्ट में चला जाता है मैटर। तो ये है गणपति जी का संक्षिप्त चरित्र, जितना संक्षिप्त हो सका। अब इसको हम वापस आते हैं शिव जी के ऊपर। और अगर अब देखा जाए तो गणपति के बारे में, तो गणपति के पुजारी खाली भारत में नहीं है, मलेशिया, सिंगापुर, हर जगह आप जाइएगा गणपति का वहाँ मंदिर वहाँ मिलेगा। और तो और गणपति का मूर्ति सबसे ज़्यादा चाइना बनाता है, जिनपिंग के घर में भी होगा, जाके देखना पड़ेगा। गणपति के पुजारी पूरे दुनिया में, क्योंकि जानते हैं कि विघ्न विनाशक है, है ना। लेकिन खैर, शिव जी के ऊपर हम आते हैं वापस। शिव जी के मिस्ट्री को हम देख रहे थे, तो एक बार नारद जी को एक सवाल आया कि सबसे बढ़िया भक्त कौन है? तो खोजते खोजते ब्रह्मा जी तक पहुंच गए और ब्रह्मा जी को बोले कि आपसे बड़ा भक्त कोई नहीं, आप ही इतने बड़े भक्त हैं भगवान के कि आपसे बड़ा कोई नहीं, ब्रह्मांड की सृष्टि भी आप ही करते हैं और भक्तों में आपसे श्रेष्ठ कोई नहीं। ब्रह्मा जी बोलते तुम हमेशा कंफ्यूज होकर क्यों आते हो मेरे पास? कभी बोलते हो मैं भगवान हूँ, हम ही भगवान है कहते हो, तो हमको तुमको चार श्लोक में भागवत सुनाना पड़ता है। अब आज तुम कह रहे हो कि हम ही सबसे बड़ा भक्त हैं, क्या हो जाता है तुमको रह रह के? देखो, हमसे बड़े भक्त ब्रह्मा कहते हैं। हम जब ब्रह्म विमोह, हम जब ब्रज में जाते हैं, बछड़े चुराते हैं, तो बछड़े चुराने से क्या होता है, जब भगवान, जब लीला खत्म होता है तो भगवान हमको देखते तक नहीं। नरसिंह जब आए थे, हिरण्यकशिपु को जब मारे, हिरण्यकशिपु को मारने के बाद जब हम लोग वहाँ हाथ जोड़ के खड़े थे, हम शिव जी लक्ष्मी सब खड़े थे, भगवान जब मेरे सामने से गए मेरे को देखे तक नहीं। हम्म। क्यों नहीं देखे? क्योंकि हम ही ने उसको आशीर्वाद दिए थे कि दिन में नहीं मरेगा, रात में नहीं मरेगा, अंदर नहीं मरेगा, बाहर नहीं मरेगा, घर में नहीं, संसार में नहीं, हवा में नहीं, पानी में नहीं, जिंदा चीज़ से नहीं, मरे चीज़ से नहीं, अस्त्रों से नहीं, शस्त्रों से नहीं। तो भगवान को गणित निकालना पड़ा कैसे मरेगा, तो भगवान ने हमको देखा ही नहीं। इसलिए हमसे ज़्यादा कृपा मिला है शिव जी को। शिव जब बानासुर के, बानासुर को शिव जी ने आशीर्वाद दिया था कि तू जब लड़ेगा मेरे तेरे साथ खड़ा रहूंगा। बानासुर को एक हज़ार हाथ का वरदान था और एक हज़ार हाथ से नगाड़ा बजाता था, शिव जी एकदम मस्त नाचते थे, एकदम खुश होते थे उसके नगाड़े से। बानासुर की बेटी थी उषा।
और उषा जो थी वो एक बार सपने में सोई हुई थी और उसके सपने में कोई एक सुंदर सा कुमार आया। तो जब उठी तो अपनी जो सखी थी उसकी चित्रलेखा, वो जो चित्रलेखा थी, चित्रलेखा ने चित्र बना बना के दिखाया कि ऐसा दिखता था क्या, वैसा दिखता था क्या। वो आर्टिस्ट थी बहुत बड़ी। तो जैसे ही उसने एक पिक्चर बनाया, बोला ऐसा ही दिखता है, वो अनिरुद्ध था, रुक्मिणी का पोता। तो जैसे उसने बनाया तो चित्रलेखा ने क्या किया, जाके रुक्मिणी के महल से अनिरुद्ध को उसने हाईजैक, किडनैप करके वो लेके भाग गई, बानासुर के महल में जाके रखाई। और इधर अनिरुद्ध और उषा का विवाह भी हो गया और बाप को पता भी नहीं चला। जब उसको पता चला इतना गुस्सा हुआ, और जब कृष्ण को पता चला कि वहाँ पे मेरा पोता जो है फंसा हुआ है, वो जब वहाँ लाने गए, कृष्ण जब वहाँ लाने गए, युद्ध हुआ दोनों के बीच में, बानासुर को बानासुर मरते मरते बचा, लेकिन शिव जी के ऊपर कृष्ण ने कभी गुस्सा नहीं दिखाया। तो ब्रह्मा जी कहते हैं इसलिए शिव जी उनके बहुत भाई जैसे हैं, उनके दोस्त जैसे हैं। शिव जो वही अगर गलती हम करेंगे, कर किए होते तो बवाल मच गया होता, लेकिन शिव जी वही गलती की, उनको बोले, बोले आप तो मेरे आप में क्या फ़र्क है, कोई फ़र्क ही नहीं है। ऐसा बोल के भगवान वहाँ से निकल गए। ब्रह्मा जी कहते हैं। फिर ब्रह्मा जी कहते हैं कि शिव जी जो है ना, धर्म अर्थ काम मोक्ष, ये चार चीज़ें जो संसार में जो लोग खोजते रहते हैं, इसमें सबसे बड़ा जो मोक्ष है, शिव जी के लोक में जो पैदा भी होता है उसको मोक्ष मिला रहता है। फिर कहते हैं कि त्रिपुरासुर, एक त्रिपुरासुर करके असुर था, त्रिपुरासुर, और एक मय दानव था, ये दोनों ने मिलके बड़ा, ये मय दानव ने एक तालाब बनाया था, एक बहुत बड़ा कुआँ बनाया था, और कुएँ में उसने अमृत जमा करके रख दिया था। और मय दानव जो है, त्रिपुरासुर जो है लड़ने जाता था, शिव जी से लड़ता था, शिव जी से आशीर्वाद लेके लड़ता था, और लड़ने जाता था, और लड़ के जब वो मर, मरने जैसा हो जाता था, इधर ये तालाब में आके वो पी लेता था, और फिर जाता था लड़ने के लिए। ये दोनों ने मिलकर तबाही मचा दिया था। तो जब ऐसा तबाही मचा दिया, शिव जी को ही समस्या हो गया आशीर्वाद देके, एक को आशीर्वाद दे दिए तुम अमृत बना सकेगा, एक को आशीर्वाद दे दिए कि तुम जो है लड़ते, तुम जो है गायब होके लड़, लड़ता रहेगा, ये अमृत पी गायब हो जाए, अमृत पी के फिर आ जाए, इनको तकलीफ दे। शिव जी जब तकलीफ में है तो भगवान खुद गाय बन के आए और ब्रह्मा जी को बछड़ा बना के लेके आए। और वो जाके सारा फिर से एक बार शिव जी मारे, आके देखा कि अमृत कहाँ है, देखा कि अमृत तो यहाँ गाय पी गया सब, अब बैठा हुआ है गाय पी के।
तो समझ गया कि अब मौत आ गया, अब कोई नहीं बचा सकता है। तो शिवजी जब गलती करते हैं, विष्णु खुद बचाते हैं। कल हम देख रहे थे वृकासुर ने आशीर्वाद दिया कि जिसके सर पे रखेंगे वो मर जाएगा, और वृकासुर को बचाने के लिए फिर विष्णु आए और वृकासुर को अपने मीठी मीठी बातों में फंसा के अपने उसका हाथ उसी के सर पे रखवा दी और वो जल के भस्म हो गया। इस तरह से जब ब्रह्मा जी गलती करते हैं तो डांट खाते हैं, और शिव जी जो गलती करते हैं तो भगवान बोलते हैं खुद ही मदद, खुद ही आके सॉल्यूशन निकाल के उसका जाते हैं। तो ब्रह्मा जी कहते हैं इसलिए शिव जी को ज़्यादा कृपा मिला है, हमसे ज़्यादा कृपा उनको मिला हुआ है। जब रावण को शक्ति दिए थे शिव जी, और रावण क्या करता था, कैलाश को बार बार उठा लेता था शक्ति दिखाने के लिए। शिव जी बोले गजब है, हमसे आशीर्वाद लिया और हमारा लोक ही उठा दे रहा है। तो फिर भगवान आए राम के रूप में, रामा रघुनंदना, राम आए और रावण को जाके मार के आए और शिव जी के हेडेक को दूर किया उन्होंने। अब ये कोई सवाल पूछेगा कि फिर शिव जी का पूजा राम क्यों किए थे? अगर शिव बड़े नहीं हैं, राम बड़े हैं, तो रामेश्वरम में शिव जी का पूजा राम क्यों किए? तो आपके सवाल को और हम ऐड करके देते हैं। परशुराम भी भगवान विष्णु के अवतार हैं, वो शिव जी की पूजा क्यों किए? मेरा एक सवाल और ऐड करिए उसमें आपके सवाल में, परशुराम शिव जी की पूजा क्यों की? और, और तो और द्वारका में जब कृष्ण रहते थे तो पुत्र प्राप्ति के लिए शिव जी का पूजा किए थे। तो परम भगवान कृष्ण जब शिव जी का पूजा किए तो अब तो और आपका सवाल बढ़ गया कि तब फिर इतना शिव जी का पूजा क्यों हो रहा है? सुनिए क्यों हो रहा है। बाप चाहता है कि बेटा का नाम भी फैले, तो आप बोलिएगा प्रभु जी आप घुमा रहे हैं बात को, घुमा नहीं रहे हैं, आगे आगे आएगा, क्यों नहीं घुमा रहे हैं? जब समुद्र मंथन हुआ था और वहां से विष निकला था, तो विष निकला था तो सब लोग भागे हरि के पास। हरि बोले कि चिंता मत करो, चलते हैं शिव जी के पास। और शिव जी के पास बोलते हैं हे गौरी प्राणनाथ। अब गौरी प्राणनाथ क्यों बोले हैं कि अगर शिव जी को बोलते हैं कि आप शिव जी आप विष पी लीजिए, तो गौरी आके कहते कि मत पीजिए, मर जाइएगा। तो विष्णु कहते हैं हे गौरी के प्राणनाथ, तो गौरी क्या बोलेगी? पहला नाम गौरी का नाम ये है। अब गौरी कुछ नहीं बोल सकती है। हाँ, शिव जी को बोले कि आप विष पी लीजिए, गौरी रोकती थी लेकिन गौरी प्राणनाथ बोल दिए थे। शिव जी आगे आए, विष पिए और शिव जी को कुछ नहीं हुआ। तो उससे शिव जी का महिमा बढ़ गया। विष्णु ने शिव को महिमा से अभिषेक कर दिया कि देखिए इनकी महिमा कितनी बड़ी है। उनका महिमा तो पता चलना चाहिए।
जब आपको कोई बड़ा पहाड़ का सीधा अगर देख लीजिएगा, आपको इतना अच्छा नहीं लगेगा। जब आप एक एक पहाड़ देखिएगा, फिर इसके बाद अगला पहाड़ इतना बड़ा है, तब आपको समझ आएगा वो इससे भी बड़ा पहाड़ है, तो उसका महिमा और दिखता है। तो इसलिए आपके अगल बगल वालों को अगर आप बढ़ाइएगा तो आपका महिमा तो ऐसे ही बढ़ता है। सिंपल सा लॉजिक है। तो शिव का महिमा अभिषेक होने से विष्णु का ही महिमा तो बढ़ रहा है। ओ समुद्र से विष पिए, अरे जिस समुद्र से विष निकला, विष निकला कैसे? विष्णु के हिलाने से तो विष निकला। और विष्णु ने बताया ना कि शिव को दो शिव पी लेंगे, तो शिव का महिमा किसको पता था? विष्णु को पता था। समझ रहे हैं ना? इसलिए विष्णु जो है वो शिव को महिमा मंडित कर रहे हैं ये सब लीला करके। और देखिए शिव जी जो हैं किसी को वर भी देते हैं, जैसे जयद्रथ को दिया उन्होंने महाभारत में। तो जयद्रथ को वर क्या दिया कि पांडव लोग वैष्णव थे, विष्णु के भक्त थे, और शिव जी खुद वैष्णव हैं, वैष्णव नाम यथा शंभु। तो शिव जी ने उसको आशीर्वाद दिया, तुम पांडवों को डरा सकते हो, जाओ मैं आशीर्वाद देता हूं, एक दिन डरा दोगे, रोक लोगे एक दिन के लिए। जयद्रथ खुशी से फूला नहीं समाया कि एक दिन हम रोक लेंगे, लेकिन उसको पता नहीं था कि वही दिन आखिरी होगा उसका। जिस दिन वो रोका उसी दिन उसका सर भी धड़ से अलग हो गया। तो ये छिद्र वरदान कहते हैं। सच्छिद्र वरदान मतलब उस वरदान में कुछ फॉल्ट है जो समझ नहीं पा रहा है सामने वाला। जयद्रथ को लगा कि हम आज पांडवों को रोक ही लेंगे, आशीर्वाद है भोले बाबा का। उसको ये नहीं समझा कि भोले बाबा रोकने के लिए आशीर्वाद दिए, मारने के लिए नहीं दिए, और तुम मरोगे ये इसमें इनबिल्ट डाला हुआ है, और वो मर गया। तो जब शिव जी आशीर्वाद देते हैं उस छिद्र को ये असुर लोग समझ नहीं पाते। रावण को भी उन्हें आशीर्वाद दिया था, लेकिन रावण भी उसको समझ नहीं पाया, है ना। रावण को उन्होंने आशीर्वाद दिया था कि सर जब कटेगा तो आ जाएगा वापस, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कहा था कि तुम नहीं मरोगे। ये थोड़ी बोला था शिव जी ने कि तुम नहीं मरोगे। शिव जी ने कहा था कि तुम्हारा सर कटेगा तो नया सर उग जाएगा, इतना ही आशीर्वाद दिया था। लेकिन राम आके उसके हृदय में तीर मार दिया, उसका सब सर, सर उगना ही बंद हो गया, वहीं मर गया वो। उसके बाद शिव जी जो हैं, शिव जी के लोक में शिव जी का दो स्थान है। रहते कहाँ हैं शिव जी? शिव जी रहते हैं एक जगह इस ब्रह्मांड में रहते हैं और एक ब्रह्मांड के पार एक जगह रहते हैं। ये ऐसा बनेगा, ये ब्रह्मांड है, इसके ऊपर इसके आधे में पानी भरा हुआ है और यहाँ पे गर्भोदकशायी विष्णु यहाँ लेटे हुए हैं, यहाँ पे लेटे हुए हैं, और इसके ऊपर चौदह प्लेनेटरी सिस्टम है, एक दो तीन चार, ये चौदह लोक लोकों का सिस्टम है, है ना। और यहाँ पे इस लोक के अंदर में जहाँ स्वर्ग है वहाँ पे शिव जी का लोक है, इसको कहते हैं कैलाश। ये भी शिवलोक कहलाता है, लेकिन ये छोटा सा शिवलोक है। और यहाँ पे रहते हैं कुबेर, और कुबेर शिव जी की आराधना करते हैं और शिव, कुबेर शिव जी की आराधना करते हैं इस लोक में। लेकिन इस ब्रह्मांड के आगे यहाँ है, इस ब्रह्मांड के आगे वैकुंठ है, वैकुंठ। और वैकुंठ और इस दु-, दुनिया के बीच में जो स्थान है इसको कहते हैं महेश धाम। और महेश धाम में यहाँ पे जो धाम है, यहाँ पे महाशिव और दुर्गा जी हमेशा रहते हैं। और यही दुर्गा जो है यहाँ पे कभी सती बन के आती है, कभी पार्वती बन के आती है, कभी गौरी बन के आती है, यही दुर्गा आते रहती है। तो वायु पुराण में लिखा है इसका चर्चा, यहाँ पे महेश धाम है। और इस जगह दुनिया में जो शिवलोक है इसकी चर्चा तो खैर बहुत से पुराणों में है। तो इस तरह से दो जगह उनका निवास है। तो जब ब्रह्मा जी ने इतना कुछ कहा तो नारद मुनि तुरंत दौड़ के निकले, शिव जी के लोग पहुंचे। और शिव जी के लोग जो पहुंचे वहां क्या देख रहे हैं, शिव जी एकदम नाच रहे हैं और पार्वती जो है ताली दे दे के, करताल दे के कीर्तन कर रही है। जय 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 रा जय जय राधा कृष्णा जुगल मिलाना, आरती करो ए ललितादि सखी गाना, मदन मोहन रूप त्रिभंग सुंदर, पीताम्बर शिखी पुच्छ चूड़ा मनोहर, ललित माधव वमे वृषभानु कन्या, सुनील वसना गौरी रूपे गुणे धन्या, नानाविध अलंकार करे झलमल, हरिमन विमोहन बदन उज्ज्वल, विशाखादि सखीगण नाना रागे गाए, प्रिय नर्म सखी जत चामर डुलाए, श्री राधा माधव पदे सरसी जासे, भक्ति विनोद सखी पदे सुखे भासे। ताली दे दे के कीर्तन चल रहा है। वहां पे गणेश कार्तिकेय सब नाच रहे हैं, पार्वती करताल बजा रही है और ग-, भोले बाबा नाच रहे हैं। ये, ये नज़ारा देख के तो नारद मुनि भी नाचने लगे थोड़ी देर। और नाचते नाचते वो कहने लगे, जय हो जय हो भोले बाबा की जय हो, आप भगवान के सखा हैं, भगवान के सबसे प्रिय हैं, आपका अपराध भगवान कभी लेते नहीं हैं। थोड़ी देर तक तो भोले बाबा को समझ में नहीं आया क्या बोल रहे हैं, क्योंकि वो अपने दुनिया में थे।
जब उनको समझ में आया कुछ बोल रहा है तो सुनने लगे, बोले ए, क्या बोल रहा है, ए, मूड खराब हो गया, हम कहाँ कीर्तन कर रहे थे, तुम कहाँ मेरा स्तुति का रस सुना रहा बीच में। तो नारद मुनि जो हैं कहने लगते हैं, उनके पैर पे गिर जाते हैं, कहते हैं कि देखिए आप ही हैं जो दुनिया को मुक्ति भी दे देते हैं। जो ब्रह्मा जी जो प्रार्थना, जो ब्रह्मा जी को भी मुक्ति दे सकता है वो आप हैं। आप क्या, पार्वती भी ब्रह्मा जी को मुक्ति दे सकती। तो पार्वती जो है बोली कहाँ हम लोग भजन कर रहे थे, ये कहाँ से ये नारद जी आके हमारा ही स्तुति करते बैठ गए। अब शिव जी जो है थोड़े लज्जित हो गए और लज्जित होकर कहने लगे सुनो नारद। नारद उनके पैर पे बैठे हैं, उठा रहे हैं लेकिन उठ नहीं रहे, इतना महिमा सुना दिया ब्रह्मा जी की नीचे से उठ ही नहीं रहे नारद। शिव जी कह रहे हैं सुनो, तमोगुण का अधिष्ठाता देव बनाया है। सबसे जो खराब गुण है सतोगुण, रजोगुण, तमोगुण, उसमें सतोगुण तो विष्णु ले लिए, रजोगुण ब्रह्मा को दे दिए, आज जो सबसे थर्ड क्लास था वो तमो हमको दे दिए। याद रखिएगा, जो सबसे थर्ड क्लास को मैनेज करना है, मतलब जो जिन लोगों का कोई होप, कोई सहारा नहीं है, उनको सहारा दिया भगवान ने भोले बाबा के पास। कितना महान सेवा है। नहीं, वो कह रहे हैं कि सबसे थर्ड क्लास जो है चीज़ है वो हमको पकड़ा दिया और प्रलय करने का काम दिया है। कोई बढ़िया काम है? सृष्टि वृष्टि करना होता तो अलग बात है। प्रलय करो, जहां प्रलय करना है, जहां तोड़ना है, वहां शिव जी को भेज दो। उसके बाद ये कह दिया कि कलयुग में जाके असत शास्त्र पढ़ाना, शंकराचार्य बन जाना। तो शंकराचार्य बन के मैंने क्या किया, झूठ सच शास्त्र पढ़ा दिया सबको। मायावादम असत शास्त्रम प्रच्छन्ना बौद्धम उच्यते, है ना, असत शास्त्र पढ़ाने के लिए हमको लगा दिया। सब जितना अघोरी काम है सब हमको दे देते हैं लाके, जो कोई नहीं करने को तैयार होता है हमको पकड़ा देते हैं। उसके बाद अनिरुद्ध और उषा, उषा हरण के समय जो युद्ध हुआ था उसमें क्या हुआ, उसमें तो देखो मेरा अस्त्र भी गया, शस्त्र भी गया, और उसके बाद भगवान बोलते हैं आप में हमें कोई फर्क नहीं है, जाइए। ये तो लज्जा वाला बात है। और तुम कह रहे हो कि हम और पार्वती मुक्ति दे देते हैं। अरे मुक्ति जो है भक्ति का विरोधी है। मुक्ति भी पांच प्रकार का होता है। देखिए, तो सबसे नीचे का प्रकार का मुक्ति है वो है सायुज्य। सायुज्य मुक्ति। सायुज्य मुक्ति मतलब भगवान के निराकार रूप में विलीन होना, निराकार रूप में विलीन हो जाना, ये सायुज्य मुक्ति। तो कहते हैं उसके बाद और है, सालोक्य है, सारूप्य है, सारिष्टि है, और सालोक्य, सारूप्य, सारिष्टि, सायुज्या, सामीप्य, सामीप्य भी है, है ना। पांच प्रकार का जो मुक्ति है उसमें सबसे जो निम्न मुक्ति माना गया है सायुज्य मुक्ति को, जो विलीन होने वाला मुक्ति। बोले इस मुक्ति को तो कोई चाहता ही नहीं है, वैष्णव लोग तो इस मुक्ति से दस हाथ दूर रहते हैं, क्योंकि इस मुक्ति में निराकार रूप में विलीन होने वाला जो मुक्ति जो हम देते हैं, जो मेरी पत्नी देती है, जो अधिकार हमको है, इस मुक्ति में रस गायब हो जाता है। जैसे रस कब आता है, जैसे कि आप एक किसी को डांटेगा, ए बहुत मारेंगे, अब वो क्या करेगा रिएक्शन आपको पता नहीं। जब आपको पता नहीं है तब तो मजा आएगा ना। और आपको सामने एक रोबोट रहे, बहुत मारेंगे, हम भी बहुत मारेंगे, आपको पता है कि हम क्या बोलेंगे वो क्या बोलेंगे, मजा नहीं आएगा। रोबोट के सामने आपको मजा नहीं आएगा। जब इंसान के सामने बोलते हैं, अब वो क्या बोलेगा भगवान जाने, तब रस आता है, है ना। पान पसंद क्या है ना, मूवी ऐड आता है, पान खिला, एक, एक चॉकलेट खिलाया जाता है, मारिएगा, <laughs> उसमें रस प्रकट होता है। ऐसा जो मिठास होता है ना, तो उसमें रस प्रकट होता है, है ना। तो ये जो रस प्रकट होता है सायुज्या में गायब हो जाता है। सायुज्या में कोई रस नहीं मिलता है, इसलिए कोई वैष्णव इस मुक्ति को चाहता नहीं। तो शिव जी कहते हैं कि सुनो नारद, हम जो मुक्ति देखते हैं वो कोई चाहता ही नहीं, वैष्णव कोई नहीं चाहता। वृंदावन में एक कथा आती है, एक फ्रेज है, कहते हैं मुक्ति कहे गोपाल से मेरी मुक्ति बताए। मुक्ति गोपाल से कहती है कि मेरा मुक्ति कैसे होगा, सायुज्य मुक्ति जी कहती है ब्रज रज उड़ मस्तक लगे मुक्ति मुक्त हो जाए। ब्रज के रज को अगर कोई लगा ले तो अंदर से रस प्रकट हो जाएगा, मुक्ति मुक्त हो जाएगी। तो इसलिए शिव जी कहते हैं, खुद शिव जी कहते हैं कि ये जो मेरा जो स्थान है वो स्थान जो है ऐसे अघोरी तामसी लोगों के लिए। ये शिव जी का एक महिमा है कि तामसी लोगों को भी वो हरिनाम दे सकते हैं, तामसी लोगों को भी आगे बढ़ा सकते हैं। तो इस तरह से हमने शिव जी की महिमा को देखने का प्रयास किया इन चार लेक्चर, चार श्रृंखला के अंदर। और इसके अंदर अगर आपका और भी कोई सवाल होगा तो आप कमेंट में डाल दीजिएगा, उसको हम देख के फिर कभी अगले दिन उसको एड्रेस करेंगे। और कल से जो हम सीरीज चालू करने जा रहे हैं, कल से यही यही सीरीज आगे बढ़ेगा। चौथे स्कंद को हम आगे बढ़ाएंगे। दक्ष सम, दक्ष संवाद यहाँ पूर्ण हो रहा है। दक्ष जो है अगले जन्म में फिर से दक्ष बन के पैदा हुए थे। और अब जो चालू होगा कथा, वो ध्रुव की कथा चालू होगी। और उसके अंदर आपको ह्यूमन रिलेशंस, मानवीय रिलेशंस में जितने प्रॉब्लम्स आपके हैं वो सब सॉल्व करने के सॉल्यूशंस मिलेंगे आपको वहाँ।
हमारे ज़िंदगी में जो समस्याएं आती हैं, जो रिलेशनशिप की जो समस्याएं हैं, जो हम कभी कड़वा बोल देते हैं, किसी से कंपटीशन करते हैं, कंपटीशन करने का सॉल्यूशन क्या है, बहुत कॉम्पिटिटिव मेंटेलिटी चल रहा है तो वहाँ पे क्या सॉल्यूशन लाया जा सकता है। और जब हम किसी को दबा देते हैं और दबने के बाद वो फिर से उठ के मारता है, ऐसे जो समस्याएं आती हैं, जो डीलिंग्स में जो हमको समस्याएं आती हैं, ये सारी समस्याओं का सॉल्यूशन आपको कल के प्रवचन से आपको भागवत से दिखता जाएगा कि कहाँ कहाँ पे भागवत में कैसे कैसे सॉल्यूशंस दिए गए हैं। बहुत गुस्सा होने पे आदमी को कैसे हैंडल करना चाहिए, आदमी को अपने रिलेशंस को कैसे मेंटेन करना चाहिए और अपने आप को भी कैसे एक्सप्रेस करना चाहिए और गुरु आपको किस तरह से आपको गाइड करता है, ये सारे सवालों का जवाब आपको कल से आगे मिलेगा, है ना। ध्रुव महाराज के सीरीज जो, जो सीरीज चलेगी उसमें आपको ये सब दिखेगा। और ये जो भागवत श्रृंखला है, श्रील प्रभुपाद जी के तात्पर्यों का निचोड़ हम निकालने का प्रयास कर रहे हैं। इसमें अगर कुछ कमी है तो उसको आप नहीं देखिएगा, कुछ अगर उसमें गुण है तो आशीर्वाद दीजिएगा। हरे कृष्णा। बहुत बहुत धन्यवाद। श्रील प्रभुपाद की जय।